नमस्कार, आपका techlagao में स्वागत है। आज आज एक वीडियो में स्पेशल आपके लिए लाई हूँ। आज पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस है, जो पंद्रह अक्टूबर को आपको पता है कि इसमें क्या होने वाला है केंद्र पर। तो ये लेटर आया है, ये लेटर आदेश आया है सारे बेसिक शिक्षा अधिकारी के लिए, सारे जिला कार्यक्रम अधिकारी के लिए और समस्त खंड अधिकारी के लिए, अधिकारियों के लिए है। तो ये जनपदवार लेटर है, हर जनपद में हर ज़िले में ये लेटर आया है। Global Handwashing day, तो इस आयोजन के संबंध में जो लेटर आया है global Handwashing day के संबंध में है। तो आइए जान लेते हैं इस लेटर में क्या क्या है। और इसके साथ साथ एक प्रोफार्मा भी आया है, इसके साथ एक प्रोफार्मा है जो इसमें आपको कुछ भर के देना है, हैंड वॉशिंग डे के आयोजन का विवरण जो है तो वो देना है। तो इस लेटर में क्या है मैं आपको सुनाती हूँ। तो उपर्युक्त विषयक मिशन निदेशक स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण उत्तर प्रदेश में अपने पत्र संख्या दो हज़ार इक्कीस मई दो हज़ार बाईस S B M G Lucknow दिनांक बारह अक्टूबर दो हज़ार बाईस द्वारा प्रपत्र की प्रत्येक वर्ष पंद्रह अक्टूबर को global Handwashing day के रूप में मनाया जाता है। वर्ष दो हज़ार बाईस हेतु global Handwashing day आयोजन की ओर से United for universal hand washing hygiene रखी गई है। वर्तमान में कोविड नाइन्टीन महामारी के संचारी रोग से संक्रमण फैलने की संभावना रहती है। ऐसे में महत्वपूर्ण समय जैसे कि खाना खाने से पहले मुंह, आंख, नाक, हाथ छूने से पहले के प्रयोग के बाद साबुन से हाथ धोना अत्यंत महत्वपूर्ण है। साबुन से हाथ धोने के लाभों को निम्न स्तर पर स्वीकार किया गया है। साबुन से हाथ धोने से डायरिया की घटनाओं में तीस प्रतिशत तथा हाथ की गंदगी से होने वाले बीमारी संक्रमण विशेष रूप से पाँच वर्ष तक के कम उम्र के बच्चों में बीस प्रतिशत तक कम हो सकता है। कोविड नाइन्टीन के संदर्भ में एक संक्रमण विशेष रूप से पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों में बीस प्रतिशत तक हो सकता है। कोविड नाइन्टीन के संक्रमण में एक अध्ययन में पाया गया कि साबुन से नियमित रूप से हाथ धोने से कोविड नाइन्टीन के संक्रमण की संभावना को कम किया जा सकता है। इसलिए वैश्विक हैंड वॉशिंग दिवस के विश्व में समाज के सभी वर्गों को हाथ की स्वच्छता हेतु एक सक्षम वातावरण बनाने और महत्वपूर्ण समय पर साबुन से हाथ धोने को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। अतः संबंधित प्रारूप संलग्न करते हुए आपको निर्देशित किया जाता है कि कोविड नाइन्टीन महामारी, डायरिया, संचारी रोग संक्रमण को रोकने के सभी ग्राम पंचायतों के पंचायत भवनों, प्राथमिक व अपर प्राथमिक विद्यालयों, आंगनवाड़ी केंद्रों स्वास्थ्य केंद्रों व सामुदायिक शौचालयों पर सभी ग्रामीण नागरिकों व बच्चों द्वारा साबुन से हाथ धुलाई का आयोजन दिनांक पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को कराना सुनिश्चित करें एवं संबंधित विभाग global Handwashing day आयोजन में संबंधित रिपोर्ट जिला पंचायत राज अधिकारी कार्यालय में उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। तो योजनाएं आवश्यक हेतु प्रेषित किया गया है। ये जिला राज्य पंचायत अधिकारी कौशाम्बी को इस निर्देश के साथ रिपोर्ट संकलित कर मिशन कार्यालय को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। जाता है कि उपरोक्त तिथि के जनपद के स्वास्थ्य केंद्रों पर हाथ धुलाई का आयोजन कराना सुनिश्चित करें। प्रोफार्मा में Global Handwashing day का विवरण। Global Handwashing day आयोजन का जो दिनांक है, इसमें दिनांक रहेगा जैसे पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस, यहाँ पे दिनांक है। यहाँ पे गतिविधि कार्यक्रम का नाम रहेगा, आपने क्या क्या गतिविधि की है। गतिविधि कार्यक्रम के शामिल छात्र और छात्राओं, महिला और पुरुषों की इसमें संख्या रहेगी। यहाँ पे छात्र, यहाँ पे जो है छात्रों छात्र की संख्या, यहाँ छात्राओं की संख्या, यहाँ पुरुषों की और यहाँ महिलाओं की कुल टोटल संख्या यहाँ पे रहेगी। यहाँ पे कुल टोटल संख्या रहेगी, इसमें अलग अलग संख्या रहेगी सभी की। और ये प्रतिभाग करने वाले विभाग व संख्या जो है, संस्था से जो विभाग से प्रतिभाग करने वाले हैं, जैसे कि सभी प्राथमिक विद्यालय, अपर प्राथमिक विद्यालय, हायर सेकेंडरी स्कूल के छात्र छात्राओं, शिक्षकों द्वारा शिक्षक प्रतिभाग किया गया है। आंगनवाड़ी केंद्रों में बच्चों, अभिभावकों, आगंतुकों और आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं व आंगनवाड़ी सहायिकाओं द्वारा प्रतिभाग किया गया। और यहाँ पे है सभी नवनिर्मित सामुदायिक शौचालयों पर स्वयं सहायता समूह के सदस्यों, पंचायत भवन पर ग्राम प्रधान, पंचायत सदस्य सदस्य एवं समुदाय द्वारा प्रतिभाग जो किया गया है वो इस वाले कॉलम में रहेगा। इस वाले में आंगनवाड़ी कार्यकर्त्रियाँ भरेंगी अपना केंद्रों पर जो अभिभावकों द्वारा, मतलब जो केंद्रों पर आंगनवाड़ी केंद्रों पर बच्चों या अभिभावकों और जो आने वाले हैं सहायिकाओं के साथ या उनके माता जो भी प्रतिभाग लिया है जिन्होंने, उनकी संख्या यहाँ पे रहेगी। यहाँ कुल संख्या, यहाँ छात्र और छात्राएं कितने पुरुष कितने महिला में है संख्या। तो I hope video पसंद आई होगी। पसंद आई है तो ज़रूर एक लाइक करना और चैनल techlagao को सब्सक्राइब जरूर करना। Thanks for watching.